Hello and good morning everyone, आप सभी लोगों का स्वागत है StudyGlows पर और मैं हूं आपका दोस्त दीपक। बहुत ही बेहतरीन मोटिवेशनल कोट आप लोगों के लिए है। किसी भी लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए मेहनत करनी पड़ती है, क्योंकि शेर भी बिना दौड़े कभी शिकार नहीं कर सकता है। तो उसे किसी भी जानवर का शिकार करना हो तो उसे दौड़ लगानी ही पड़ेगी। और याद रखना, जो शिकार दौड़ रहा है उससे ज्यादा तेज शिकारी को दौड़ना है। मतलब शेर जो है वो उससे डेढ़ से दुगनी रफ्तार से दौड़ेगा, तभी वो अपने शिकार को पकड़ पाएगा। और यदि आप लोगों को अपनी मंजिल को हासिल करना है तो आप लोगों को भी दुगनी रफ्तार जो है वो अपनी करनी पड़ेगी। तो सोने से काम नहीं चलेगा, उठ जाइए और अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए तत्पर रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के मोटिवेशनल कोट के साथ में बहुत ही बेहतरीन 12 जुलाई के करंट अफेयर को। सबसे पहले इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज कवर कर लेते हैं। ब्रिटेन में गहराता जा रहा है कोरोना के डेल्टा वेरिएंट का कहर। ब्रिटेन ने रिसेंटली आपको पता होगा कि काफी सारी गाइडलाइंस जो हैं वो कोरोना की जारी की थी और उसके बाद कुछ शहरों के अंदर मास्क को हटा दिया गया था। लेकिन अब एक सप्ताह के अंदर लगभग तिरपन हजार केसेस मिलने के कारण डेल्टा वेरिएंट जो है उसके काफी ज्यादा पेशेंट्स बढ़ गए हैं। इसीलिए ब्रिटेन जो है वो अब कहीं ना कहीं लॉकडाउन की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। रणनीतिक रिश्ते मजबूत करेंगे भारत और वियतनाम। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने समकक्ष वियतनाम के जो प्रधानमंत्री हैं उनसे अपनी मुलाकात की है और ये कहा है कि 2022 में दोनों देशों की जो संबंध है, इंटरनेशनल रिलेशन जो है, उनके 50 वर्ष पूरे होने वाले हैं और इंडियन ओशियन के अंदर जो रणनीतिक जो भी वहां पर दाव पेच है चीन को पीछे करने के लिए वो भारत और वियतनाम दोनों मिलकर करेंगे। बाइडन ने चेताया, साइबर हमले नहीं रुके तो खामियाजा भुगतेगा रूस। ये तो जग जाहिर है कि रूस के द्वारा साइबर अटैकर्स को क्या दी जाती है, शरण दी जाती है, लेकिन रूस इन पर कोई भी कार्रवाई नहीं कर रहा है। रिसेंटली आपको पता होगा कि अमेरिका के एक पाइपलाइन के जितने भी कंप्यूटर्स थे उनको हैक कर लिया गया था रैंसमवेयर के थ्रू, और अब जो है वो बाइडन ने रूस को चेता दिया है कि अब इन पर कहीं ना कहीं लगाम लगानी पड़ेगी। नेपाल और भूटान के लिए अमेरिका भेज रहा है वैक्सीन। नेपाल और भूटान ही नहीं, इसके साथ में इंडोनेशिया को भी अमेरिका के द्वारा वैक्सीन भेजी जा रही है। भारत को वो डिले कर रहा है। सोचकर देखिए, अमेरिका भारत के जितने भी पड़ोसी देश हैं वहां पर तो वैक्सीन भेज रहा है, लेकिन भारत के अंदर उसके सारे प्रोग्राम जो हैं वो डिले हो रहे हैं। तो आप लोग जो है इन बातों को समझ सकते हैं कि अमेरिका का रुख किस तरफ है। देखिए, अमेरिका ने कभी भी अपना रुख जो है वो साफ नहीं किया है। तो अब भारत के पड़ोसी देश जो हैं उनको पक्ष में करने में है कौन? अमेरिका।
तालिबान के कब्जे वाले क्षेत्रों में महिलाओं पर लगी पाबंदियां। 2001 में जब यूएसए के ट्रूप्स ने वहां पर अफगानिस्तान के अंदर तालिबान को खदेड़ने का निश्चय किया था, तब से लेकर अब तक महिलाओं के लिए कई स्वतंत्रताएं थी, कई तरह की फ्रीडम थी। लेकिन अब वहां से अमेरिकन ट्रूप्स जा रही हैं, इसीलिए वहां पर महिलाओं पर अब पाबंदियां लगनी शुरू हो गई हैं और महिलाओं के द्वारा अब हथियार जो हैं वो भी थाम लिए गए हैं। तो अब जो है वो स्थिति बदलने वाली है। पाकिस्तान ये कह रहा है कि अफगानिस्तान के अंदर जो कुछ भी होगा उसमें पाकिस्तान किसी भी रूप में कोई भी साझेदार नहीं होगा। श्रीहरिकोटा से जी सैट वन उपग्रह का प्रक्षेपण 12 अगस्त को किया जाएगा। ये दूसरा ऐसा इस सेगमेंट का उपग्रह है जिसका 12 अगस्त को क्या किया जाएगा, लॉन्चिंग की जाएगी श्रीहरिकोटा से। काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है और जितने भी मौसम संबंधी सूचनाएं हैं, इंफॉर्मेशंस हैं, उनके लिए ये वर्क करेगा। कोवैक्सीन पर 4 से 6 हफ्ते में फैसला करेगा डब्ल्यू एच ओ। डब्ल्यू एच ओ के जो अध्यक्ष हैं टेड्रस अधानोम, उनका ये कहना है कि कोवैक्सीन ने कई गाइडलाइंस जो हैं उनको कंप्लीट नहीं किया है और इसके तहत जो है वो ये डिले हो रहा है। लेकिन कोवैक्सीन को यदि अप्रूवल मिलती है तो ब्राजील और कई यूरोपियन कंट्रीज जो हैं वहां पर सप्लाई करने के, एक्सपोर्ट करने के रास्ते इंडिया के लिए खुल जाएंगे। उत्तर प्रदेश में 2 से अधिक बच्चे वाले नहीं लड़ सकेंगे स्थानीय निकाय चुनाव। ये तो आप लोगों ने सुना होगा कि जितने भी गवर्नमेंट सर्वेंट हैं, यदि उनके 2 से अधिक बच्चे हैं तो वो गवर्नमेंट जॉब नहीं कर सकते। लेकिन भारत में ये पहली बार हो रहा है कि ऐसा जो शिकंजा है या हम लोग कहें कि लिमिटेशंस जो हैं वो लगाई जा रही हैं नेताओं के ऊपर भी कि यदि उनके 2 से अधिक बच्चे हैं तो वह जो है पंचायती राज मतलब लोकल गवर्नमेंट के जो इलेक्शंस होते हैं उनको नहीं लड़ पाएंगे। और यूपी के द्वारा आपको पता होगा कि 2021 से 2030 तक के लिए जनसंख्या नीति लागू कर दी गई है। ध्वनि प्रदूषण फैलाने पर लगेगा 10,000 से 1 लाख रुपए तक का जुर्माना। ध्वनि प्रदूषण मतलब जो नॉइस पॉल्यूशन होता है इसे कैसे कंट्रोल किया जाए ये कभी जो है वो लोगों को समझ में नहीं आता है, इसलिए जुर्माना लगाना इसका सबसे बेहतरीन उपाय सोचता है। अब जो है जितने भी जनरेटर्स काम करते हैं या मान लीजिए जो भी नॉइस प्रोड्यूस करते हैं उन पर 10,000 से 1 लाख तक का जुर्माना लगाया जाएगा। दिल्ली सरकार ने यह फैसला किया है। सहकारी समितियों को भी मिलेगी एफपीओ की तर्ज पर वित्तीय मदद। यह है फार्मर्स प्रोक्योरमेंट ऑर्गेनाइजेशन। तो जो एफपीओ को फाइनेंशियल हेल्प मिलती है, उसी के तर्ज पर जितनी भी कॉर्पोरेट सोसाइटीज हैं उनको भी हेल्प मिलेगी। रिसेंटली आपको पता होगा कि भारत सरकार के द्वारा एक नया मंत्रालय जो है मिनिस्ट्री, कॉर्पोरेट मिनिस्ट्री, उसको बना दिया गया है और वो कॉर्पोरेट मिनिस्ट्री जो है उसको हैंडल कौन से मंत्री करेंगे उस उनका अभी तक अलोकेशन नहीं किया गया है। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आते हैं और आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कोर्सेज जो है फीमेल्स के लिए वो लॉन्च हो चुका है पर्सनैलिटी डेवलपमेंट का और काफी किफायती दाम में। और आप लोगों को एक कूपन कोड जो है वो यूज करना है सिड फिफ्टी, जिससे आप लोगों को 50% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन एनसीईआरटी की कोर्सेज, पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी के कोर्सेज आप लोगों के लिए अवेलेबल हैं, तो आप StudyGlows की लर्निंग ऐप जो है उसको आज ही डाउनलोड करिए। आप मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, कोई भी आपकी क्वेरी हो वो मुझसे पूछ सकते हैं। इसके साथ में कल मैंने संडे को टॉप 50 जो क्वेश्चंस हैं उनका क्विज जो है वो अपलोड कर दिया है टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो आप इसे ज्वाइन कीजिए और वहां पर जितने भी क्विज हैं उनकी प्रैक्टिस कीजिए, ठीक है। तो आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन जो है वो सेगमेंट्स वहां पर अवेलेबल हैं। सबसे पहले हम लोग 10 जुलाई के करंट अफेयर को रिवाइज कर लेते हैं। हाल ही में किस राज्य के द्वारा 2021 से 2030 तक के लिए जनसंख्या नीति लागू की गई है, घोषणा की गई है, तो वह है उत्तर प्रदेश, और 11 जुलाई से इसे क्या कर दिया जाएगा, लागू कर दिया जाएगा। पहले भारतीय कौन बने हैं जिन्हें टोक्यो ओलंपिक में निशानेबाजी के लिए जूरी बनाया गया है, तो वो है पवन सिंह। कोरोना के चलते जापान के किस शहर में आपातकाल, तो वो है टोक्यो। अमीनपुर झील जो है वो हैदराबाद के अंदर स्थित है, जिसके बीच से जो है वो रोड निर्माण करके दो भागों में विभाजित कर दिया गया है। दुनिया का सबसे बड़ा रेत का महल जो है वो डेनमार्क के अंदर बना है। लोक उद्यम विभाग मतलब डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज, ये जो है वो फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है। भारत व इटली के बीच एक युद्धाभ्यास आयोजित हुआ है, कहां हुआ है, लोकेशन काफी इंपॉर्टेंट है, वो है टेरेनियन सी, जो कि मेडिटेरियन सी के बिल्कुल नजदीक है। हाल ही में किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री वीरभद्र सिंह का निधन हुआ है, तो वह है हिमाचल प्रदेश। हाल ही में किस राज्य में नई भूमिगत मकड़ी की प्रजाति ग्रेविलिया बोरो की खोज की गई है, तो वो कहां पर, असम के अंदर। नैतवार मौरी जल विद्युत परियोजना जो है वो किस राज्य के अंदर स्थित है, तो ये जो है कई स्टूडेंट्स के कमेंट आए थे कि सर उत्तराखंड के अंदर स्थित है। देखिए ये जो है उत्तराखंड और हिमाचल की हम लोग संयुक्त परियोजना इसको कह सकते हैं, लेकिन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आप लोग हिमाचल प्रदेश इसमें याद रखिएगा। विश्व का पहला देश कौन सा है जहां कोरोना वायरस के लैम्डा वेरिएंट की पहचान की गई है, तो वो है पेरू। कोरोना महामारी के चलते किस सरकार के द्वारा बच्चों के कल्याण के लिए नई नीति घोषित की गई है, तो वो है दिल्ली। भारत के किस राज्य में टाइगर कॉरिडोर का विकास किया जाएगा, तो वो है राजस्थान के अंदर। भारत की पहली यूपीआई आधारित पार्किंग सुविधा कहां पर शुरू की गई है, तो वो है दिल्ली। देश में एक्वा फार्मर्स में फ्रेश वाटर टेक्नोलॉजी के लिए नया ऐप जो है वो है मत्स्य सेतु ऐप। और ये हमारा StudyGlows क्वेश्चन था, भारत की पहली मैगजीन कौन सी है जो समाज पर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी का प्रभाव बताएगी? तो वो कौन सी है? शास्त्र है। तो आईआईटी मद्रास की द्वारा ये मैगजीन जो है इसको लॉन्च किया गया था और जितना भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी का इफेक्ट है ऑन एनवायरनमेंट, ये जो है वो पूरा प्रभाव बताती है। चलिए 12 जुलाई के बहुत ही बेहतरीन करंट अफेयर को आज हम लोग कवर कर लेते हैं। भारत का पहला इको फ्रेंडली पेंट का निर्माण किया गया है, इसका नाम क्या है? सबसे पहले यहाँ पे वर्ड्स देखिए, इको फ्रेंडली, इसका मतलब है कि कहीं भी कहीं भी ये जो है वो वातावरण को, एनवायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। और यदि एनवायरमेंट को नुकसान नहीं पहुंचाएगा तो इसका मीन्स ये भी हुआ कि कहीं ना कहीं बायोडिग्रेडेबल जो आइटम है उससे इसका निर्माण किया गया होगा। और बायोडिग्रेडेबल यहां पर आइटम कौन सा है? वो है काउडंग। कौन सा है? वो है काउडंग, मतलब जो गाय का गोबर होता है उससे एक पेंट का निर्माण किया गया है। क्योंकि आप लोगों को पता होगा जितने भी सिंथेटिक पेंट्स होते हैं उनके अंदर केमिकल्स मिले होते हैं और उनकी स्मेल से कई लोगों को एलर्जी हो जाती है। और इसीलिए एक नया पेंट जो है वो निर्मित किया गया है जिसका नाम क्या है? वो है प्राकृतिक पेंट। याद रखना इंग्लिश में भी यही नाम होगा और इसके आगे खादी और जुड़ जाता है। खादी प्राकृतिक पेंट जो है ये इसका नाम रहता है और ये कैसा है? इको फ्रेंडली ये है। ठीक है, आप लोग इसका नाम जरूर याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए इसके जो ब्रांड एम्बेसडर हैं वो कौन है? नितिन गडकरी हैं। तो जो मंत्री हैं उन्होंने ही इसकी ये जो है जिम्मेदारी उठाई है, तो ब्रांड एम्बेसडर जो है वो नितिन गडकरी ही बने हैं। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा, हो सकता है कि किसी एक्टर का नाम दे दिया जाए और आप उसे सही कर बैठे, लेकिन नितिन गडकरी ही यहाँ पे ब्रांड एम्बेसडर हैं। अब देखिए क्यों ब्रांड एम्बेसडर हैं, क्योंकि सबसे पहले नितिन गडकरी के घर को ही इस पेंट से पेंट किया गया था और इन्होंने कहा आ, पेंट पेंट होने के बाद कि मुझे सबसे ज्यादा खुशी इस चीज के लिए है कि मेरा खुद का घर जो है वो इस पेंट से पेंट हुआ है और इस पेंट को बीआईएस मार्क जो है वो भी दे दिया गया है, मतलब जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है वो सर्टिफिकेट भी इसे दे दिया गया है। यहां पर आप लोगों को दो चीजें समझने की जरूरत है। देखिए एक तो होता है डिस्टेम्पर, ठीक है, एक तो होता है डिस्टेम्पर। डिस्टेम्पर में क्या होता है, ये वाटर बेस रहता है तो पानी मिलाकर इसका यूज किया जा सकता है। जबकि एक होता है इमल्सन, एक क्या होता है, एक होता है इमल्सन, और इमल्सन जो है ये ऑयल बेस रहता है। तो यहां पर ये जो पेंट निर्मित किया गया है वो डिस्टेम्पर भी है और डिस्टेम्पर की जो कीमत है वो है एक सौ बीस रुपए पर लीटर, एक सौ बीस रुपए पर लीटर। और इमल्सन जो है इसकी रेट है दो सौ पच्चीस रुपए पर लीटर। तो काफी किफायती जो है ये दाम के अंदर भी है और इको फ्रेंडली भी है।
इसका भारत में सबसे पहले प्लांट जो है वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो वो है कुमारप्पा हैंडमेड पेपर इंस्टीट्यूट जो है जयपुर के अंदर। वहां पर मैं वापस रिपीट कर रहा हूं, Kumarappa handmade paper institute Jaipur के अंदर जो है ये इसका प्लांट स्थापित किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं BJP leader Nitin Gadkari launches India first eco friendly non toxic cow dung paint. तो यहाँ पे न्यूज देखिए 12 जनवरी 2021 की है। तो 12 जनवरी को ये लॉन्च कर दिया गया था, लेकिन अब जो है मतलब पहले तो ये अनाउंस किया गया था, अब जो है ये फाइनली बनकर तैयार हो गया है जुलाई मंथ के अंदर। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं जयपुर की ये न्यूज है, नितिन गडकरी एंडोर्सेस प्राकृतिक paint made of cow dung. तो यहाँ पे आप लोग ये देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है प्राकृतिक पेंट, ठीक है। और यहाँ पर ये पूरे ऑफिस वगैरह जो हैं वो सब इसी पेंट से बनाए गए हैं। चलिए यहाँ पे 7 जुलाई की जो है वो न्यूज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो the Khadi and village industries commission launch and eco friendly and non toxic paint with antibacterial properties. देखिए एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों को बताता हूं। आप लोग को पता होगा कि महाराष्ट्र के अंदर एक आंदोलन चला था, महाराष्ट्र में एक आंदोलन चला था जिसको कहा गया था फ्रूट केक आंदोलन। फ्रूट केक आंदोलन जो है वो इसको कहा गया था। और इसमें क्या किया था किसानों ने, किसानों के द्वारा चलाया गया। किसानों ने कहा कि जितने भी बेकरी के आइटम्स हैं उनके स्थान पर फ्रूट से जो केक निर्मित किया गया है उसे खरीदना है। तो इससे क्या होगा कि जितने भी फार्मर्स हैं उनकी इनकम बढ़ेगी और 2022 तक ये लक्ष्य है कि किसानों की आय जो है उसको दुगनी किया जाए। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि नितिन गडकरी के द्वारा क्या किया गया है, इसको इनॉग्रेट किया गया है। यहाँ पर देखिए कि सीधा सीधा यहाँ पर टारगेट है कि रेवेन्यू जो है फार्मर्स का उसको कैसे इंक्रीज किया जाए। और यहाँ पे एस्टिमेट है कि तीस हजार रुपए जो है अप्रोक्सीमेटली पर एनम जो है वो यहाँ पर पर एनिमल से, सोचकर देखिए एक एनिमल से तीस हजार रुपए हर साल यहाँ पर कमाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर किसानों की आय, मान लीजिए किसी के पास में 8 से 10 जानवर हैं तो फिर वो कितना अर्न करेगा। तो यहाँ पर सीधे तौर पर हम लोग कह सकते हैं कि किसानों का जो रेवेन्यू है वो कहीं ना कहीं इंक्रीज होगा। सोलर पावर प्रोजेक्ट के तहत भारत का पहला power plant Simhadri super thermal power plant की स्थापना कहां की गई है, तो वो विशाखापट्टनम के अंदर की गई है। इस पावर प्लांट का आप लोग जरूर नाम याद रखना, क्योंकि ये पहला पावर प्लांट है जो कि सोलर पावर प्रोजेक्ट के अंतर्गत है, ठीक है। लेकिन ये बात और ध्यान रखना कि ये फ्लोटिंग पावर, फ्लोटिंग जो है वो क्या है, सुपर थर्मल पावर प्लांट है और सोलर बेस है, ये भी आप लोग ध्यान रखना, जिसमें कोल का जो है वो यूज नहीं हुआ है।
ठीक है, अब आप लोगों के मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि तेलंगाना के अंदर भारत का सबसे बड़ा जो फ्लोटिंग पावर प्लांट है, सोलर पावर प्लांट वो है, लेकिन वो जो है इसकी स्थापना तो अब से लगभग यानी कि थोड़ा डिले हो गया है, तीन से चार महीने बाद इसकी स्थापना की जाएगी। चलिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि बेसिकली ये काफी समय पहले ही इसको अप्रूवल दे दी गई थी। एनटीपीसी जो है वो इसको निर्मित करेगा और 24 जुलाई 1997 को इसको अप्रूवल दे, दे दी गई थी। तो बहुत पहले ही जो है वो इसको अप्रूवल दे दी गई थी। और अब जो है यहाँ पर स्टेज वन यानी कि 1000 मेगावाट और फिर स्टेज टू जो है वो 1000 मेगावाट, तो यहाँ पे टोटल जो है वो ऐसे स्टेजेस इसके कंप्लीट किए जाएंगे। तो अब जो है वो लगभग 10 स्टेज इसकी कंप्लीट हो चुकी हैं, तो 10 मेगावाट जो है ये इसकी क्षमता हो चुकी है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि तेलंगाना के अंदर इंडिया का सबसे बड़ा फ्लोटिंग सोलर पावर प्लांट जो है वो स्थापित किया जाएगा, लेकिन इसमें तीन महीने का मतलब अब और भी डिले हो गया है, लगभग अगस्त या सितंबर तक जाते जाते ये कंप्लीट हो पाएगा। यदि मान लीजिए पूछे कि भारत का पहला तैरता हुआ सोलर पावर प्लांट कहां स्थापित किया गया था, तो आप लोग को बताना है कि केरल के अंदर सबसे पहले तैरता हुआ सोलर पावर प्लांट स्थापित किया गया था। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के द्वारा भारत में अमेरिकी राजदूत कौन नियुक्त किए गए हैं, तो वो है एरिक ग्रिचेटी जो है वो यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं, एरिक गारसिटी, ठीक है, एरिक गारसिटी जो है वो यहाँ पर अपॉइंट किए गए हैं। और ये जो है दो हज़ार तेरह से दो हज़ार तेरह से लॉस एंजलिस के क्या हैं, मेयर भी ये रह चुके हैं और इनका जो टेन्योर है वो दो हज़ार बाईस तक रहेगा। तो दो हज़ार बाईस तक ये क्या रहेंगे, यहाँ पर एम्बेसडर रहेंगे। यहाँ पे आप लोग जो बी ऑप्शन देख रहे हैं ये है कनाडा के एम्बेसडर टू इंडिया और ये हैं जापान के, और ये फोर्थ नंबर पर जो आप लोग देख रहे हैं ये कहाँ के हैं, ये है रशिया के। तो आप लोग जो है इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आप लोग ध्यान रखना, क्योंकि अमेरिका के लिए अमेरिका जो है वो हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वहां के राजदूत भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट देखिए, national research centre for yak, तो हिमालय क्षेत्र में जो ऊंचाई पर याक रहते हैं उनका बीमा कराने का निर्णय लिया गया है, क्योंकि आपको पता होगा कि जब भी बर्फबारी होती है ऊंचे क्षेत्रों के अंदर तो वहां पे कई सारे याक जो हैं वो उनकी डेथ हो जाती है और किसानों को इससे नुकसान पहुंचता है। और इसीलिए ये जो है इनका निर्माण किया, सॉरी यहाँ पर जो है वो बीमा किया गया है अरुणाचल प्रदेश के अंदर, इनका क्या किया जाएगा, इंश्योरेंस किया जाएगा। और इसके लिए टाई अप किसके साथ में किया गया है, नेशनल इंश्योरेंस कंपनी जो है एनआईसी, नेशनल इंश्योरेंस कंपनी जो है इसके साथ में टाई अप किया गया है। और दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार बारह से लेकर दो हज़ार सत्रह तक जो याक हैं उनकी लगभग twenty four point one seven, twenty four point seven percent जो है ये इनके अंदर गिरावट आई थी। मतलब ये जो है इतनी मौत जो है वो याक की हुई थी। भारत के अंदर लगभग अट्ठावन हजार याक जो है वो पाए जाते हैं, तो इसका 24% जो है वो कम करेंगे तो काफी कम नंबर जो है वो यहाँ पर, ये हम लोग कहें कि पूरा 1/4 जो है वो यहाँ पर कम करना पड़ेगा। तो किसानों को काफी नुकसान होता है अरुणाचल प्रदेश के अंदर, ये जो है यहाँ पर बीमा किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाल ही में ऑक्सफैम ने द हंगर वायरस मल्टीप्लाई नामक रिपोर्ट जारी की है। इसके अनुसार हर मिनट कितने लोग भूख से मर जाते हैं, तो हर मिनट जो है पूरे विश्व में लगभग 11 लोग जो हैं वो भूख से मर जाते हैं। और यहाँ पर एक, एक सौ पचपन मिलियन, एक सौ पचपन मिलियन लोग जो हैं वो उनके पास में कोई फूड सिक्योरिटी नहीं है, मतलब वो खाने के लिए संकट में जीते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं 155 मिलियन लोग जो हैं वो भूख, यानी कि भूख जो है उसको शांत करने के लिए खाना उनको तलाशना पड़ता है, वो खाने के लिए संकट में है, कोई फूड सिक्योरिटी उनके लिए नहीं है। और यहाँ तक कि जब पेंडेमिक की कंडीशन आई थी तो पेंडेमिक की कंडीशन में 40% तक, 40% तक जितने भी फूड प्रोडक्ट्स थे उनकी जो रेट्स थी वो 40% तक बढ़ गई। और जब 40% तक बढ़ गई तो इससे क्या हुआ कि जितनी भी डेथ रेट्स जो थी उनमें भी क्या आया, इंक्रीमेंट आ गया था। तो यहां पर हम लोग देख सकते हैं the hunger virus, hunger virus multiplies जो है ये रिपोर्ट आप लोग देख सकते हैं। ऑक्सफॉम, ऑक्सफैम की जो रिपोर्ट है ये रिलीज की गई थी 9 जुलाई 2020 को, तो काफी इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। नासा का एक कैसिनी स्पेसक्राफ्ट है, ठीक है, उसने क्या किया है कि मीथेन जो गैस है उसको डिटेक्ट किया है और वो सैटर्न के किस प्लेनेट पर उसको डिटेक्ट किया है, मतलब जो शनि है उसका कौन सा एक उपग्रह है वहां पर इसको क्या किया है, इसको डिटेक्ट किया है। तो हम लोग यहाँ पे आंसर देखेंगे तो वो है टाइटन। देखिए सैटर्न जो है शनि, इसके कुल बयासी उपग्रह हैं, ठीक है। तो बयासी में से कुछ एक नाम जो है वो आप लोग इंपॉर्टेंट यहाँ पे देख सकते हैं। एक तो टाइटन तो यहाँ पर आ, मीथेन मतलब सी एच फोर जो है वो तो यहाँ पर पाई गई है। तो फिर डाई वन जो है ये भी शनि का ही एक उपग्रह है, मीमास जो है ये भी है, और लेप्टस जो है, ये तीनों जो हैं ये भी इंपॉर्टेंट ग्रह हैं, उपग्रह हैं किसके, सैटर्न के, शनि के हैं। तो टाइटन पर अभी क्या मिली है, मीथेन गैस जो है इसका पता लगाया गया है। मीथेन का फॉर्मूला होता है सी एच फोर, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग समझिए कि सैटर्न जो है इसके लगभग बयासी मैंने उपग्रह बताए, तो आप लोग यहाँ पे इंपॉर्टेंट देख सकते हैं। मीमास है, डाइवन है, थीतिस है, इसके साथ में लेप्टस है, टाइटन तो मैंने बता ही दिया है, यही इसका करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा सोलर सिस्टम देख लेते हैं। सन यदि हम लोग इसको माने तो ये है बुध ग्रह, ठीक है, मरकरी है। तो मरकरी से यानी कि बुधवार मान लीजिए है तो एक दिन छोड़ के फिर आता है शुक्र, मतलब फिर आता है वीनस, ठीक है। वीनस के बाद में फिर है अर्थ, अर्थ के बाद में फिर है मार्स, मार्स के बाद में है जुपिटर, फिर है सैटर्न, फिर है यूरेनस और फिर है नेपच्यून। तो यहाँ पर ये जो चार ग्रह हैं इनको हम लोग कहते हैं इनर प्लेनेट, और ये जो चार हैं इनको हम लोग कहते हैं एक्सटर्नल प्लेनेट, और दोनों के बीच में जो एस्टेरॉयड बेल्ट है वो पाई जाती है। एस्टेरॉयड बेल्ट जो है वो किस किस के बीच में है, वो है मार्स के और जुपिटर के बीच में है। तो ये भी क्वेश्चन आता है। यदि हम लोग एरिया वाइज देखें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, हम लोग यदि एक्सटर्नल में इसको देखें, फर्स्ट ये आता है, सेकंड ये आता है, थर्ड, फिर आता है फोर्थ, फिर अर्थ पे आ जाइए, ये है फिफ्थ, फिर सिक्स और फिर सेवन और फिर ये एट, ठीक है। तो हमने इसके आकार का क्रम देख लिया है और इसके साथ में सूरज से, सूर्य से इनकी जो दूरी है वो भी हमने यहाँ पर देख ली है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। हाल ही में किस राज्य में जीका वायरस की पुष्टि हुई है? तो केरला के अंदर जीका वायरस जो है इसकी पुष्टि की गई है। और बेसिकली ये किससे फैलता है? ये फैलता है मॉस्किटो से, मच्छर से ये रोग जो है वो फैलता है। देखिए केरल का नाम आता है तो एक निपाह वायरस का भी आप लोग याद रखना। निपाह वायरस जो है जो कि चमगादड़ से फैला था, वो आउटब्रेक जो था वो इंडिया के अंदर कहाँ से हुआ था? केरल से ही हुआ था। चलिए यहाँ पे हम लोग कुछ सिम्टम्स देख सकते हैं। जीका वायरस के फीवर आता है, रैशेस आते हैं, इसके साथ में ही मसल्स एंड जॉइंट पेन जो है कंसेक्यूटिव जो है वो, उसके साथ में ही हेडेक जो है वो भी होने लगता है। तो इसके जो सिम्टम्स हैं वो लगभग 3 से 14 दिन तक ये जो सिम्टम्स हैं वो दिखाई देते हैं। सबसे ज्यादा जो रिस्क पर, रिस्क पे रहते हैं वो है इन्फेंट्स, मतलब जो, अ, प्रेग्नेंट लेडीज होती हैं उन पर इनका ज्यादा इफेक्ट होता है। और यहाँ पे होता क्या है कि नॉर्मल जो बच्चा है, तो जैसे हम लोग मानव मस्तिष्क की बात करें तो नॉर्मल जो ब्रेन है उसका वेट रहता है लगभग 1350 से 1400 ग्राम, ठीक है, इतना इसका वजन रहता है। ये है मस्तिष्क का वजन। और जैसे ही जीका वायरस ने अटैक किया है तो जीका वायरस में आप लोग देख सकते हैं एडीज, एडीज जो मच्छर है उसके कारण ये फैलता है। और यहाँ पर जो दिमाग का वजन है हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पर कहीं ना कहीं ये जो है इसमें कमी आने लगती है। और यहाँ पर ये जो पोजीशंस हैं, देखिए, अ, जो दिमाग की साइज है, जो सिर की साइज है वो जो है वो काफी हद तक बदलने लगती है। चलिए यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि Zika virus, uh, is a mosquito borne flavivirus that was the first identify in Uganda 1947। तो युगांडा में सबसे पहला ये वायरस मिला था जीका वायरस, ये भी क्वेश्चन बन सकता है 1947 में। और ये सबसे पहले मिला किसमें था? मंकीज के अंदर मिला था, ठीक है। और उसके बाद जो है वो 1952 के अंदर युगांडा में ही ये ह्यूमंस के अंदर क्या किया गया था, आइडेंटिफाई किया गया था। और इसके साथ में यूनाइटेड रिपब्लिक ऑफ तंजानिया के अंदर भी इसको आइडेंटिफाई किया गया था। The first recorded outbreak Zika virus disease was reported from the island of Yap, ठीक है। तो कई सारे आउटब्रेक जो हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर अलग-अलग कंट्रीज में जीका वायरस के हो चुके हैं, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट है कि सबसे पहले युगांडा में हुआ था 1947 में, और उसके बाद जो है वो मंकीज के अंदर ये पाया गया था। ये आप लोग जरूर से याद रखिएगा।
जवाहरलाल नेहरू जो पोर्ट है, ठीक है, इसके आ, इसके रिप्लेसमेंट में, इसके अल्टरनेटिव के अंदर नरगोल जो मल्टीपर्पज पोर्ट जो है उसको कहां पर विकसित किया जाएगा, किस राज्य के अंदर? तो गुजरात के अंदर जो है वो इसको विकसित किया जाएगा। देख सकते हैं हम लोग इसकी लोकेशन, यह है नारगोल जो है वो गुजरात के बिल्कुल पश्चिमी तट पर है और इसी पर ही इसको विकसित किया जाएगा, जो कि एक अल्टरनेट रहेगा। जवाहरलाल नेहरू जो पोर्ट है इसका क्या रहेगा, अल्टरनेट रहेगा। भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित zoological park Padmaja Naidu Himalayan zoology park किस राज्य में स्थित है? तो वो वेस्ट बंगाल के अंदर। और वेस्ट बंगाल में भी पूछे तो आप लोग को बताना है कहां पर, दार्जिलिंग के अंदर ये स्थित है। और यहां पर हुआ क्या है कि जो रेड पांडा है, तो रेड पांडा पूरे इंडिया के अंदर, ठीक है, वो पूरे इंडिया के अंदर काफी कम जो है वो पाए जाते हैं। और इस जूलॉजिकल पार्क में टोटल 23 थे, लेकिन रिसेंटली जो है वो दो और बढ़ गए, तो यहाँ पर संख्या जो है वो बढ़ चुकी है, टोटल 25 हो चुकी है दार्जिलिंग के अंदर। ये भारत का सबसे ऊंचाई पर स्थित जूलॉजिकल पार्क है, नाम याद रखना पद्मजा नायडू। पद्मजा नायडू जो है वो सरोज नायडू की क्या है, ये पुत्री हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। दुनिया का सबसे गहरा जो पुल है, ठीक है, गहरा जो पुल है पुल है उसका निर्माण कहाँ किया गया है? तो वो दुबई के अंदर निर्मित किया गया है और इसकी जो गहराई है वो लगभग 60 मीटर तक इसकी गहराई है, ठीक है। इसमें सारी फैसिलिटीज जो हैं वो प्रोवाइड कराई गई हैं, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं with a staggering depth of 196 feet जो है ये इसकी डेप्थ है और ये पूरे वर्ल्ड का deepest pool is opening in Dubai, ठीक है। 10 जुलाई की ये न्यूज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसमें कई सारे जो हैं, जैसे हम लोग कहते हैं इस, स्कूबा डाइविंग, तो सारी फैसिलिटीज के इसके अंदर प्रोवाइड हैं, कई सेगमेंट जो हैं वो इसके अंदर हैं। तो लगभग 60 मीटर जो है ये इसकी गहराई है। AICTE ने किस संस्थान में जो डिफेंस टेक्नोलॉजी के लिए एमटेक प्रोग्राम शुरू किया है? तो DRDO के अंदर ये शुरू किया गया है। और ये जो है DRDO, इसकी स्थापना 1958 के अंदर की गई थी और इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ हैं, वो है न्यू दिल्ली के अंदर। और इसके जो हेड हैं वो कौन है, जी सतीश रेड्डी जो हैं वो इसके हेड हैं। तो आप लोग याद रखना DRDO के अंदर एमटेक प्रोग्राम शुरू किया गया है डिफेंस टेक्नोलॉजी के अंदर। भारत के पहले समुद्री मध्यस्थता केंद्र की स्थापना कहाँ की जाएगी? तो ये भारत का पहला है समुद्री मध्यस्थता, मतलब कि मान लीजिए कि कोई भी जो विवाद होता है, जैसे मान लीजिए शिपिंग जितने भी सेगमेंट्स हैं रीजन्स के अंदर कोई भी मान लीजिए डिस्प्यूट होता है, तो फिर ये जो आर्बिट्रेशन सेंटर है इसकी मध्यस्थता से उस विवाद को सुलझाया जाएगा, जो कि कहां बनाया गया है, ये बनेगा गुजरात के अंदर, ठीक है। गुजरात की जो मैरीटाइम यूनिवर्सिटी है उस मैरीटाइम यूनिवर्सिटी के अंदर इसको क्या किया जाएगा, बनाया जाएगा।
यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं India first maritime arbitration centre coming up in Gandhinagar. ठीक है, तो गांधीनगर क्या है? गांधीनगर है गुजरात की गिफ्ट सिटी। गांधीनगर है गुजरात की गिफ्ट सिटी। किताब है प्रेगनेंसी बाइबल, इसके लेखक कौन है? तो प्रेगनेंसी बाइबल के लेखक जो हैं वो कौन है? करीना कपूर है। ठीक है, अच्छा, अब इन्होंने खुद ने तो लिखी नहीं हुई किताब, ऑथर्स होंगे इनके पास में, लिखने वाले राइटर्स होंगे, उनके थ्रू ये किताब लिखवाई होगी, नहीं तो इनके पास में कहाँ टाइम है कि बुक वो लिख पाए। तो प्रेगनेंसी बाइबल जो है वो करीना कपूर की बुक है, लेकिन हमारे लिए तो एग्जाम के लिए point of point of view से तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। अनुपम खेर की यदि हम लोग बात करें तो इनकी भी एक बुक है, नाम क्या है? Your best day in today. ठीक है, योर बेस्ट डे, आप लोग नोट कीजिएगा, your best day in today. ठीक है, ये इनकी बुक है। सोनू सूद को आप लोगों को पता ही होगा, काफी अच्छा इन्होंने पेंडेमिक में काम किया। I am no Masiha, I am no Masiha जो है ये इनकी बुक है। ठीक है, शशि थरूर की कोई बुक याद है आपको? तो जैसे आप लोगों को पता होगा an era, an era, an era of darkness, ये इनकी क्या है, बुक है। जैसे एमसी मैरी कॉम की कौन सी है, वो है अनब्रेकेबल। इसके सामने, इसके साथ में we are displaced, we are displaced जो है वो किसकी है, यूसुफ मलाला की है। प्लेइंग इट्स माई वे ये सचिन तेंदुलकर की है। तो काफी सारी बुक्स जो हैं वो आप लोग को याद रखनी है। किस राज्य के द्वारा दो से अधिक बच्चे होने पर स्थानीय चुनाव लड़ने पर रोक लगा दी गई है, तो वो है उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पर जितनी भी लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस होते हैं उनको चुनाव लड़ने पर यहाँ पर रोक लगा दी गई है। और यहाँ पर 11 जुलाई को पॉपुलेशन पॉलिसी जो है इसको लागू किया गया है, जो कि 2021 से 2030 तक क्या रहेगी, यहाँ पर लागू रहेगी। इससे पहले भी उत्तर प्रदेश ने एक पॉपुलेशन पॉलिसी जो है वो लागू की थी, जो कि 2016 में ही क्या हो गई थी, खत्म हो गई थी। तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा, यूपी गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर ये डिसीजन लिया गया है। आईसीसी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है जिन्हें हाल ही में क्रिकेट की वैश्विक संस्था मतलब आईसीसी, आईसीसी से हटा दिया गया है, तो वो कौन है, मनु साहनी है। तो मनु साहनी ने अपने जितने भी कलीग्स हैं, जितने भी जूनियर्स हैं, उनके साथ में अभद्रता से बात की थी, डिसरेस्पेक्ट से बात की थी, इसीलिए उनको क्या कर दिया गया है, इस पोस्ट से हटा दिया गया है। तो आईसीसी की यदि हम लोग बात करें तो इसके हेडक्वार्टर्स आप लोग को याद रखने हैं। दुबई के अंदर हेडक्वार्टर है, जो कि कैपिटल है किसकी, यूएई की। इसको फाउंड किया गया था 15 जून 1909 को, और इसके डेप्यूटी चेयरपर्सन जो है वो कौन है, वो है इमरान ख्वाजा। ये भी आप लोग काफी याद रखिएगा। फिर यहाँ पर चेयरमैन देखिए, यह है ग्रेग ब्रकले, ब्रकले जो है ये यहाँ पे क्या है, वो है चेयर, चेयरमैन है। सीईओ जो है मनु साहनी, उनको इस पद से अब हटा दिया गया है। ठीक है, तो ग्रेग बार्कले ये काफी एग्जाम में पूछे जाते हैं। इसके सामने इसके साथ में मनु साहनी को पूछा जाता था। अब देखते हैं कि नए सीईओ कौन बनते हैं।
चलिए, ये आज आप लोगों के लिए StudyGlows क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार के द्वारा दरबार मूव को समाप्त करने का निर्णय किया गया है। इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर से देना। आप लोग मुझे इंस्टा पर फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपकी क्वेरीज हो वो मुझे पूछ सकते हैं। टेलीग्राम पर आप लोगों को सभी क्वेश्चंस की क्विज जो है वो अवेलेबल होगा और संडे के जो टॉप फिफ्टी जो टॉप 50 क्वेश्चंस थे पूरे वीक में जो भी इंपॉर्टेंट थे उनका भी क्विज जो है वो टेलीग्राम चैनल के ऊपर अवेलेबल है। आप लोगों को वहां से उसको क्या करना चाहिए, अटेम्प्ट करना चाहिए। StudyGlows आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन कंटेंट लेके आता है। नॉलेज इज पावर, ये हमारी टैगलाइन है, तो आप लोगों को सब्सक्राइब करना ना भूलना है और इसके साथ में ही StudyGlows लर्निंग ऐप जो है उसको आज ही डाउनलोड कर लेना है। चलिए कल मिलते हैं हम लोग बहुत ही बेहतरीन current affairs के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।